कहते हैं कि दुनिया में मा के बाद चोटी बेहनों से कोई सबसे जादा प्यार करती है तो वो है उसकी बड़ी बेहन वो बड़ी बेहन ही होती है जो अपनी चोटी बेहनों के दुख दर्द को बहतर तरीके से समझ सकती है लेकिन कानुन के शिकंजे में खड़ी इस बेहन को देखिए इस लड़की ने जो हरकत की है उससे सुनने के बाद आपके खोश उठ जाएंगे पुलिस की गिरफ्त में खड़ी इस लड़की का गुनहाई ये है किस ने अपने ही दो सगी बेहनों की निर्वम हत्या कर दी चले अब आपको पूरी कहानी बताते हैं दरसल यूपी के टावा में दो मासुम बेहनों की हत्या कर दी गई दोनों की लाश घर के अंदर खून से लड़पत मिली थी लेकिन पुलिस ने इस जगन या हत्याकांड का महज 24 घंटे के अंदर खुलासा कर दिया पुलिस के मताबिक हत्या करने वाली कोई और नहीं बलके मृतक बच्चियों की बड़ी बेहन है जो अब कानुन के शिकंजे में आ गई है पुलिस के माने तो दो मासुम बेहनों के हत्या के वारदात को उसकी ही बड़ी बेहन ने अंजाम दिया है हत्या रोपी के उम्रों 19 साल की है हत्या रोपी की निशान देखी पर हत्या में इस्तमाल फावडा भी बरामत कर लिया गया है दरसल जिन बच्चों की हत्या हुई है उन्होंने हत्या रोपी अपनी बड़ी बहन की शिकायत माबाब सकी थी बड़ी बहन किसी लड़के से फोन पर बात करती थी शिकायत वाली बात पर बुस्से में उसने वारदात को अंजाम देडाला फिलाल बड़ी बेहन को गिरफतार करके जेल बेज दिया गया है इसा लग रहा था कि तभी कपड़े दोए गए और वो सुकाए गए थे तो और वहां पर एक फावड़ा मिला फावड़े के कुछ इससे पर ब्लड लगावा था बाकि वह भी दोया हुआ था तो कुछ संदे परीजनों पर ही हमें गया इसके बाद डोग स्कार्ड और कुछ बेंजाडिन टेस्ट के लिए गए और बाकी चीजों से पूष्टाच की गई वहां के ग्रामिनों से तो उसी पूष्टाच के आदार पर मरतक दोनों बच्चियों की बड़ी बहन से जब पूष्टाच की गई तो सारी बात इसपष्ट हो गई और उसने ये जुर्म कबू किया है देखे इसमें अबैटमेंट और इंवल्मेंट दोनों पर अभी जात जारी है और सभी बिंदों पर जो भी तथ्याएं उसके आदार पर कारवाई की बतादें कि उधर दो मासुम के हत्या से घर में कोहराम मचा हुआ है कल जब खेट से लोटी मा ने जब घर के से पूरा गाउं देश्यत में आ गया और परिवार सद्मे में घटना के फॉरान बाद पुलिस को इसकी जानकारी दी गई जो ऐसे ही पुलिस की टीम मौके पर पहुंची जांच परताज शुरू की तो सबसे पहले घरवालों पर ही शक्की सुई गई जिसके बाद सबसे ब अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद